तो इस क्वेश्चन में क्या है, if a discount ten percent given on the mark price of a book, क्या है, कोई बुक है उसकी मार्क प्राइस पे क्या करते हैं, दस परसेंट का डिस्काउंट देते हैं। द पब्लिशर गेन ट्वेंटी परसेंट, अगर दस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद उस मार्क प्राइस पर बुक देते हैं तो क्या होता है, पब्लिशर को बीस परसेंट का क्या होता है, गेन होता है। If the discount is increased to fifteen percent, अगर क्या करते हैं डिस्काउंट क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं fifteen percent, then the gain of the publisher is, तो बताना क्या है कि पब्लिशर को कितना गेन होगा जब क्या करेंगे फिफ्टीन परसेंट इंक्रीज करेंगे क्या डिस्काउंट। देखिए सिंपल क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले क्या है, इसमें मार्क प्राइस की वैल्यू पे क्या हो रहा है, डिस्काउंट देना है। तो देखिए मार्क प्राइस क्या मानते हैं, मार्क प्राइस को क्या मानते हैं आप, हंड्रेड रुपीज़ मान लेते हैं। ओके, अब इस पर क्या हो रहा है फर्स्ट केस में कि ट्वेंटी टेन परसेंट का क्या हो रहा है, डिस्काउंट हो रहा है। अगर जब टेन परसेंट का क्या हो रहा है इसमें डिस्काउंट होगा तो क्या होगा, नाइन्टी पर नाइन्टी रुपीज़ आएगा, आएगा नाइन्टी रुपीज़। ये मान लीजिए ये क्या है आपकी सेलिंग प्राइस है। ओके, सेलिंग प्राइस है। अब क्या बोला है कि उसको क्या होता है, पब्लिशर को बीस परसेंट का क्या होता है, गेन होता है। तो आपकी क्या है, जो नब्बे रुपये आए हैं आपकी, ये क्या है आपके टोटल सेलिंग प्राइस है। तो ये क्या होगी, एक सौ बीस परसेंट के बराबर होगी। क्यों होगी, क्योंकि क्या हो रहा है, बीस परसेंट का पब्लिशर को गेन हो रहा है। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से आप निकाल सकते हैं क्या, कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं, कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं। तो कॉस्ट प्राइस क्या होगी, कॉस्ट प्राइस होगी हंड्रेड परसेंट के बराबर होगी। ओके, तो हंड्रेड परसेंट की होगी तो बस कर दीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, एक्स इक्वल टू क्या आएगा आपका, नाइन्टी इंटू हंड्रेड हो जाएगा, और अपॉन में क्या होगा, अपॉन में वन ट्वेंटी होगा। इसको सॉल्व कर दीजिए तो जीरो से जीरो कैंसिल, और थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है, और थ्री थ्री या नाइन, अब क्या बचा, थ्री हंड्रेड अपॉन फोर बचा। क्या बचा आपका, थ्री हंड्रेड अपॉन फोर बचा। इसको सॉल्व कर दीजिए तो क्या होगा, टू जा वन जा फाइव जा, इसको फिर सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, वन जा और आपका सेवन जा और वन जा कैरी तो फाइव जा, तो कितना आ गया, सेवेंटी फाइव रुपीज़ आ गया। तो ये क्या है, ओरिजिनल क्या है, बुक की कॉस्ट प्राइस है। ठीक है, तो आपकी कॉस्ट प्राइस क्या निकल आई आपकी, कॉस्ट प्राइस क्या निकल आई आपकी, सेवेंटी फाइव रुपीज़ निकल आई। ओके, अब क्या बोला सेकंड केस में, केस सेकंड क्या है, दस परसेंट का क्या हो, क्या होता है, अगर डिस्काउंट क्या करते हैं आप, इंक्रीज करते हैं कितना, पंद्रह परसेंट। तो केस टू देख लीजिए अब, ठीक है, अपने क्या कॉस्ट प्राइस निकल आई, ठीक है ना। अब केस टू में क्या है, क्या होता था देखिए, मार्क प्राइस कितनी थी आपकी, मार्क प्राइस थी कितनी, हंड्रेड रुपीज़ थी, ठीक है, मार्क प्राइस थी हंड्रेड रुपीज़। अब क्या हो रहा है, डिस्काउंट क्या हो रहा है आपका, पंद्रह परसेंट का हो रहा है। तो डिस्काउंट पंद्रह परसेंट का होगा तो क्या आएगा आपका, एट्टी फाइव रुपीज़ आएगा, आएगा एट्टी फाइव रुपीज़। ये क्या आ गई आपकी, सेलिंग प्राइस आ गई, आ गई सेलिंग प्राइस। अब आपको पता है, क्या पता है, कॉस्ट प्राइस क्या है बुक की, कॉस्ट प्राइस है कितनी, सेवेंटी फाइव रुपीज़ है, ऊपर निकाली। तो देखिए अब इन दोनों का डिफरेंस करेंगे, selling price minus cost price करेंगे तो कितना आएगा आपका, टेन रुपीज़ आएगा, ठीक है। परसेंट निकालना है, प्रॉफिट परसेंटेज, तो क्या होगा, देखिए जो डिफरेंस आया है टेन और कॉस्ट प्राइस क्या है आपकी सेवेंटी फाइव है, और इसको इंटू करना किससे, हंड्रेड से, तो क्या आ जाएगा आपका, डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है ना, कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री जा, और इसको सॉल्व करेंगे तो फोर जा, तो कितना आ गया आपका, फोर्टी अपॉन थ्री आ गया। ओके, इसको सॉल्व कर लीजिए तो कितना होगा, फोर्टी को अगर थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा आपका, थ्री वन जा थ्री और वन कैरी जीरो हो जा, थ्री थ्री जा नाइन, तो नाइन आ गया। ओके, अब क्या बचा, वन बचा, फिर पॉइंट लगेगा तो जीरो आएगा, ठीक है। इसके बाद क्या आएगा आपका, फिर थ्री आएगा तो थ्री थ्री आएगा, तो आपका आंसर क्या होगा, थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है ना। तो इस परसेंट का क्या होगा, इसको प्रॉफिट होगा किसको, पब्लिशर को, जब वो क्या करता है, वो पंद्रह परसेंट डिस्काउंट पर देता है। ओके, तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन नंबर क्या है इसका, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका आंसर होगा।